हेला फ्रेंड्स आज हम आपको एक ऐसी मेडिसीन से अउगत कराते हैं जो मेडिसीन हमारे आहों पैतिक में चंदन के तेल से त्यार की जाती है पोलियम सेंटम नामक मेडिसीन यह दवाई चंदन के तेल से त्यार की हुई मेडिसीन होती है मदर टिंचर फोन में आती है यह मेडिसीन यह मेडिसीन जिनको यूरीन से संबंदित कोई भी दिक्कत होती है पेशा में बहुत ज़्यादा जलन होना बर्निंग से सन होना मुत्रियंत और मुत्र नडी पर इसका बहुत ज़्यादा परभाव बहुती अच्छा परभाव देखा गया है यह परमे की बीमारी यानि सुजाक में बहुत परभावशाली मेडिसीन है अत्यधिक व्याभार की जाने वाली मेडिसीन है इसका बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है सुजाक की बीमारी में बहुत गहराई से जोर लगातार छाती में भाड़ देने वालाकुत कफ जमा होता है जैसी खासी हूपीयं कफ जिसे कहते हैं ऐसी एदी खासी होती है जो बहुत ही deeply patient खासता है खासते खासते उसका पसीना निकल जाता है उसमें बहुत ही तुमेडिसिन है इस दवाई यानि चंदन के तेल की यदी आप दो तीन बून दवाई बतासे में या किसी चीज में डाल कर यदी पेशेंट को दे देते हैं तो आप देखेंगे थोड़े समय के बाद ही पेशेंट को आराम होना शुरू हो जाता है यानि खासी ठीक हो जाती है खासी में आराम आ जाता है बात कर रहे हैं हम सुजाक की सुजाक में तकलीव देने वाली यानि जनेंद्रियों में जो सुजाक के कार्ण से सुजन बन जाती है जिसमें कई बार मौाद या पीला गाड़ा पीव जैसा सराव पेरेनियम के बीच में बहुत ज़्यादा दर्द सुजाख की गलिट अवस्था में जब कोई दिक्कत होती है जलंग होती है बनिंग स्टेशन होता है उसमें बहुत ही अच्छा कारिय करती है ये मेडिसिन गलिट अवस्था में अधिक पीले रंग का सराव यूरिन के रास्ते से निकलता है उसमें बहुत अच्छा वर्ग करती है पेशाब की बीमारी में पेशाम निकालने वाली जो नली चेद बताई जिसे यूरेथा कहते हैं मुत्र नली अंदर से इतनी ज़्यादा रेलाल हो जाती है सुजन की वो जैसे कि पेशेंट को आग जैसी जलन होने लगती है जैसे आग से जल गया हो इस ताइट से महसूस होने लगता है जल जाने जैसे जलन के कारण पेशेंट को पेशाब करने में बहुत दिखत होने लगती है और योरीन की धार बहुत पारी यानि धीमी धीरे आनी शुरू हो जाती है और ऐसा लगता है जैसे कोई चीज मूतर नली में दवाव देकर दवाव डाल रही है ऐसा पेशेंट को मैसूस होता है हर समय उसमें एक चुबन जैसी यूरिन में यूरेथ्रा में सोरी हर समय एक चुबन जैसी मैसूस होती है ऐसे लगता है जैसे कोई तिन का आपके यूरेथ्रा में चुबराओ चुबन कांटे जैसा चुबराओ इस टाइप से महसूस होता है खड़े होने पर इसके पेशेंट को बहुत जादा तकलीप बढ़ जाती है इस दवाई के मूलर्ख यानि मदर टिंचर को सेवन करने से मुत्र मार्ग में होने वाली सभी परकार की दिक्कत है मसाने की दिक्कत मूत्र नली में जैसे ही जैसे आप ये मेडिसिन लेनी शुरू करते हैं तो चंदन बहुत ठंडा होता है तो मूत्र नली में ठंडग पहुँचाने का अशास ये मेडिसिन कराती है इसको लेने से सुजाक की बिमारी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है ओलियम सेंटाइस मेडिसिन का नाम है ये मेडिसिन मदर ठिंचर फॉर में आती है इस मेडिसिन की दस दस बून आप एक चोथाई का पानी में डाल कर यदि लेते हैं तो आपको यूरिन से संबंदी यूरेत्न यूरिन यंत्र से संबंदी जैसे आपका यूरेत्रा है मूत्र नली है आपका मसाना है आपके यूरिन में पर्निंग शेशन बहुत ज़्यादा तो यह medicine उसको बहुत जल्दी ठीक करती है मूत्र नली अंदर से ऐसी हो जाती है बिलकुर red जैसे उसमें जैसे कई बार आपने आपको मुँ में छाले हो जाते हैं तो आपकी जीब होट बिलकुर red हो जाते हैं और आप उसमें कुछ भी खाते हैं तो वो भी लगता है तब patient की यूरिन नली की होती है यानि यूरेथरा की होती है हर patient हर समय क्योंकि उसमें burning होने की वज़े से patient हर समय थोड़ा थोड़ा बार बार पेसाब जाने की का मन करता है उसको लगता है कि मैं urine जाता हूं तो उसमें तरावड सी महसूस होने से burning session कम होगा तो ये medicine इस type के case में बह है ये medicine ओलिम सेंटा के नाम से आती है होमियोपैथी की best medicine है चंदन के तेल से त्यार की हुए थेंक्यू बहुत